नमस्कार अब देखरे न्यूस फॉर्णेशन और मैं हूँ सांथुना आपके साथ बिहार में होने वाले मेयर और डेप्यूटी मेयर के चुनाव को लेकर सरगर्मी तेज हो चुकी है और ऐसे में इस बार के होने वाले चुनाव में नर्वाचन को लेकर नए नियामवली में स पंशोधन भी किया जा चुका है इस बार के चुनाव में कई बाते खास होने जा रही है जहां इस बार मेयर के चुनाव में जो मतदान की प्रकिरिया होगी वो तीन EVM के द्वारा होगी और इस बार बिहार की जनता यहां की मेयर और डेपीटी मेयर को चुनेगी ऐसे में क् अपडेट निकल कर आ रही है इस चुनाफ को लेकर क्या कुछ दिशान निर्देश चारी किये गए हैं और इस बार खर्च सीमा को लेकर क्या बड़ी बाते कही गई है आईए इसके पूरे अपडेट हम आपको देते हैं राज में मेर और डेपीटी मेर के चुनाफ के लिए निर्वाचन नियमवली में संशोधन किया जा चुका है राजज निर्वाचन आयोग नई संशोधित नियमवली के अधार पर इस बार शेहरी निकाय का चुनाफ कराएगा खास बात या होगी कि मेयर और जेपीची मेयर के पद पर चुनाव लड़ने वाले प्रत्याशियों की खर्च की सीमा तै होगी चुनाव में वे कितना पैसा खर्च कर पाएंगे या तै किया जाएगा इसके अलावा चुनाव में अब एक बूत पर तीन इवियम का इस्तमाल होगा एक वोट और तीन वोट देंगे एक वोट काउंसिलर के प्रत्याशी के लिए एक मेयर के लिए और एक जेपीची मेयर पद के प्रत्याशी के लिए नई नियामावली में इसका जिक्र होगा सूत्रों के मुताबिक नगरविकास एवं आवास विभाग द्वारा निर्वाचन नियामावली में जल्द संशोधन किये जाने की उमीद की जा रही थी जिसको लेकर अब संशोधन किया जा चुका है बतादे कि नगरविकास चुनाफ का कारिकाल जून 2022 के पहली सफता में पूरा हो जाएगा इसको ध्यान में रखकर ही चुनाफ कराया जाने की संभावना है कोरोना के संक्रमंदर में गिरावच और स्थिती अनुकूल रही तो चुनाफ तैस समय पर ही यानी अप्रिल मई में करा लिये जाएंगे राज़निर्वाचन आयोग ने भी नगरपाले का चुनाफ की तयारी शुरू कर दी है सूत्रो के अनुसार जिलो से पिछले दिनों उतक्रमित और नए शहरी निकायों की जनसंख्या का ब्योरा मांगा गया था नगर निकाय चुनाफ में इस बार कई नए छेत्रों में भी मतदान कराया जाएंगे नगर विकास एवं आवास विभाग ने करीब 167 नए नगर निकायों का गठन उतक्रमन छेत्र एवं विस्तार किया है इन में 6 नए नगर निगम भी है इन छेत्रों में पहले वोट का गठन होगा इसके बाद आरक्षन के रोस्टर की प्रकेरिया पूरी की जाएगी फिर मतदाता सूची तयार होगी जिलो से फीड़बैक के आधार पर चुनाफ का कारिक्रम तै होगा सूत्रों के अनुसार नगर निकाय का चुनाफ एकी चरन में कराने पर विचार किया जा रहा है चुनाफ इवियम से ही होगा बतादे के वाजों का गठन आरक्षन रोस्टर और नए नगर निकायों में वोटर लिस्ट तयार कराने की प्रकेरिया में एक से दो महीने का वक्त लग सकता है ऐसे में लगातार ये कयास लगाया जा रहा है कि जल्द ही इसकी प्रकेरिया शुरू हो जाएगी नगर निकाय चुनाफ में नाम वापसी के 15 दन बाद वोटिंग का प्रावधान है कोरोना को देखते हुए नगर पाले का चुनाफ में एक बूत पर वोटरों की अधिक्तम सीमा एक हजार तय की जा सकती है ऐसे में इस बार बिहार में होने वाले मेयर और डेप्यूची मेयर के चुनाफ में कई बड़े बदलाफ किये जास चुके हैं साथे साथ कई बड़े संशोधन भी सामने आए हैं आपको पता दे किस बार पहली बार जानता के माध्यम से मेयर और डेप्यूची मेयर का चुनाफ कराया जाएगा और एक वोटर तीन बार वोट डालेंगे याने की मतदान के समय तीन इवियम का प्रयोग भी किया जाएगा फिलाल के लिए इस खबर में इतना ही है न कई अपडेट्स के लिमाए साथ बने रहे निउस फोनेशन में नमस्का